नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे rti से संबंधित वाद हो या किसी भी तरह का कोई भी वाद हो, अगर आप हाई कोर्ट में विधिक सेवा प्राधिकार के तहत निःशुल्क सहायता हेतु अपनी तरफ से निःशुल्क अधिवक्ता प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको आवेदन पत्र के साथ एक शपथ पत्र भी लगा के देना होता है, जिसके बारे में आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से जानकारी प्राप्त करेंगे कि किस प्रकार हम लोग शपथ पत्र आवेदन पत्र के साथ लगाकर भेज सकते हैं या विधिक सेवा समिति उच्च न्यायालय अपने अपने राज्य के हर उच्च न्यायालय में यह विधिक सेवा समिति हुआ करता है, जहां आप आवेदन के साथ शपथ पत्र अवश्य लगाएंगे। तो चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं तो अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें, जिससे rti संबंधी भ्रष्टाचार से संबंधित लोकायुक्त, लोक शिकायत या अन्य भी किसी तरह की शिकायत कैसे आप करेंगे, इसकी जानकारी आप लोग इस चैनल के माध्यम से लगातार ले रहे हैं और लेते आते रहेंगे, जिससे इस चैनल को भी सपोर्ट मिलेगा तथा भ्रष्टाचार के खिलाफ हम लोगों को लड़ने में एकजुटता भी होगी। तथा एक लाइक अवश्य करेंगे तथा इसे इतना शेयर करेंगे हर किसी को इसकी जानकारी हो सके और वो यदि आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, महिला हैं, दिव्यांग हैं या वरिष्ठ नागरिक हैं जो हाई कोर्ट में अपने शुल्क को जमा नहीं करवा सकते हैं, अपनी पैरवी नहीं कर सकते हैं, वो निःशुल्क विधिक सेवा प्राधिकार के तहत आप सेवा प्राप्त करके अपनी ओर से अधिवक्ता नियुक्त करवा सकते हैं। तो चलिए शपथ पत्र में लिखेंगे या हिंदी और अंग्रेजी माध्यम से दोनों में से लिख सकते हैं। मैं अपना नाम लिखेंगे, आयु लगभग लिखेंगे इतना वर्ष, उसके बाद अपने पिता या पुत्र पत्नी जो भी हो अपने पति का या पिता का नाम लिखेंगे, निवासी अपना पूरा जगह देंगे। एतद् द्वारा सत्यनिष्ठा से प्रतिज्ञा करता हूँ और निम्नलिखित को अधिकृत करता हूँ। क मैं अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के सदस्य से संबंधित हूँ। ख मैं मैं मानव के दुर्व्यवहार से पीड़ित हूँ या भिक्षार्थी हूँ। ग मैं विधिक सेवा के लिए आर्त हूँ क्योंकि मैं महिला, बालक, वरिष्ठ नागरिक या दिव्यांग हूँ। घ मैं मानसिक रूप से बीमार या अन्यथा असमर्थ व्यक्ति हूँ। अंगों मैं सामूहिक आपदा, जातीय हिंसा, जातीय अत्याचार, बाढ़, सुखाड़, भूकंप या औद्योगिक आपदा का पीड़ित होने के कारण अनुचित आवश्यकता की परिस्थितियों के अधीन व्यक्ति हूँ। च मैं औद्योगिक कर्मकार हूँ। छ मैं अभिरक्षा में हूँ। जो सभी स्रोतों से मेरी वार्षिक आय इतना रुपया मात्र या इतना रुपये से नीचे है, उसे काट दीजिए जो लागू ना हो। दो, मैं किसी अधिपेक्षा और निर्देश का पालन करूंगा जो उच्च न्यायालय विधिक सेवा समिति के सचिव या सदस्यों में से किसी द्वारा दिया जाए। तीसरा, मैं समिति द्वारा प्रदान किए जाने वाले विधिक सेवा अधिवक्ता के समक्ष अपने मामले के सभी तथ्यों का पूर्ण और सत्य सूचना दूंगा। च मैं उच्च न्यायालय पटना में क इतना में इतना के निर्णय से अपील, ख इतना के लिए रिट याचिका दाखिल करूंगा। जो भी आप बात से संबंधित अपना याचिका दायर करना चाहते हैं संबंधित उच्च न्यायालय में, उसका यहाँ वर्णन करेंगे। परीक्षार्थी परीक्षाक्षी सत्यापन करना पड़ेगा। मैं अपना नाम लिखेंगे। उक्त वर्णित परीक्षाक्षी एतत् द्वारा सत्यापित करता हूँ कि परिच्छेद एक से चार तक की अंतर वस्तुएं मेरे ज्ञान में सही और शुद्ध हैं। इसमें अधि कथित कोई चीज़ मिथ्या नहीं है और कोई चीज़ छिपाया नहीं गया है, इसलिए ईश्वर मेरी सहायता करे। अपना दिनांक दे सकते हैं कि दिन को सत्यापित किया गया है। जिस दिन आप यह एफिडेविट शपथ पत्र करेंगे उसका ना तारीख का दिनांक देंगे, नाम देंगे, अपना जो भी हो। इस प्रकार आप शपथ पत्र दे के एफिडेविट करके आप विधिक सेवा सहायता हेतु आवेदन के साथ संलग्न कर निःशुल्क उच्च न्यायालय में भी अपनी ओर से पैरवी अधिवक्ता के माध्यम से निःशुल्क करवा सकते हैं। जय हिंद।